ओके तो दोस्तों इंडियन मार्केट में आखिर कार सेमसंग ने अपना एक नया स्मार्टफोन बड़ी बैटरी वाला सेमसंग गैलक्सी M32 को लॉंच कर दिया है दोस्तों ये स्मार्टफोन एक बड़ी बैटरी के साथ आता है जिसकी सुरुवाती कीमत आपको देखने को मिलती है सिर्फ 14,909 रुपे और इसका दोस्तों एक हाईर वेरिंटी भी आता है जिसमें आपको 6GB रैम और 18GB इंटरने स्टोरेज देखने को मिलता है उसकी कीमत आपको देखने को मिलती है 16,909 रुपे और जोसका लोए फेरिंट है जो मैंने आपको बता है 14,909 रुपे उसमें आपको देखने को मिलती है 4GB रैम और 14GB इंटरने स्टोरेज दोस्तों इस स्मार्टफोन की सुरुवाती से आपको देखने को मिलेगी 28 जून से जो की आपको एमजोन इंडिया पर देखने को मिल जाएगी एमजोन इंडिया के साथ साथ दोस्तों ये स्मार्टफोन आपको रीटेलर स्टोर पे भी देखने को मिल जाएगा जिसके वाई से आपको इस smartphone की तरफ जाना चाहिए, या फिर आपको आप भी भी किसी अन्य smartphone की तरफ ही रहना चाहिए, क्योंकि Samsung का smartphone build quality तो अच्छी देता है, लेकिन specification में थोड़ा सा पीछे रह जाता है, तो आज वीडियो को पूरा चरूर देखें, दोस्तो सबसे पहले ह हम बात करें इस smartphone की display की, तो दोस्तो इसके अंदर आपको 6.4 इंच की FHD Plus Super AMOLED डिस्पले देखने को मिलेगी, जो कि दोस्तो आपके 90 Hz के refresh rate के साथ आईगी, दोस्तो याद रहें, Samsung की display तो बहुत कमाल की ही होती है, बाकी features देखते हैं, डिस्पले तो आपको Samsung Galaxy M32 की कमाल की देखने को मिलती है, साथ ही दोस्तो ये smartphone Android 11 पर काम करता है, जिसके अंदर आपको 1 UI 3.1 देखने को मिल जाएगा, और दोस्तो इस smartphone में पोस्तर आपको MediaTek का दिया गया है, MediaTek का Helio G80, G80 पोस्तर आपको gaming में काफी मदद करता है, छुड़ से जब से लांच होए G80 पोस्तर तो gaming में आपको काफी हद तक बहुत बढ़िया performance देता है, तो आप तो PUBG भी वापस आगए है अपने अनए वरूप में, तो आप इसमें बढ़िया तरीके से PUBG को प्ले कर पाएंगे, और साथ ही दोस्तो बात कर इसके हन्या features की, जैसे की camera की, तो दोस्तो इसके अंदर आपक पे quad camera setup देखने को मिलेगा, जिसमें दोस्तो आपको 64 megapixel का primary sensor, 8 megapixel का ultra wide lens, साथ ही दो मका micro और दो गादे sensor देखने को मिल जाएगा, तो भाहीं दोस्तो फ्रेंट में भी कमी नहीं छोड़ी है, फ्रेंट में आपको 21 megapixel की इसके अंदर selfie भी देखने को मिल जाएगी, दोस्तो आपको तरह तरह के sensor देखने को मिलते हैं, slow motion से लेकर आपको 30 fps तक video को record कर पाएंगे, और साथ ही दोस्तों बात करें स्मार्टफोन के connectivity features की, तो दोस्तों यह smartphone 4G connectivity बे बेस्ट है, जिसके अंदर आपको Wi-Fi Bluetooth GPS देशे सिस्टम देखने को मिल जाएगे, वहीं दोस्तों यह smartphone side स्कैनर के साथ आता है, आपको बैक पर नहीं देखने को मिलता है इस बार, और दोस्तों जैसे कि मैं आपको बताई चुका हूँ, इसमें आपको एक 6 जर्मच की बहुत बढ़ी powerful battery दी गई है, जो कि इसके 25 बोल्ट के fast charger के साथ आईगी, ठीक है, fast charger भी आपको इस बार ठीक इसे comparison होता है, कौन सा smartphone देता है, इसे टक कर, और दोस्तों आगर आप किसी smartphone की साथ इसका comparison देखना चाते हैं, तो comment करके बता सकते हैं, आपको जल्दी ही वीडियो देखने को मिल जाएगी, आगर आप इसमें confused हो रहे हैं, क्योंकि दूस्तों सैंसेंग के smartphone भी बहुत से लो कर दोस्तों से लो कि वीडियो दूस्टों ओज़े के lotप उना थेखने की साथ एसका लिए इसकाते हैं, раб option बहुत साथा जएक्यां के unoबतिक इसमेशियो.